हाई फ्रेंज निसी जौ में आपका स्वागत है आज मैं आप लोग के लिए एक बेवी के कैप का डिजाइन लाई हूं यह मैंने अपने सबस्क्राइबर के डिमांड पर बनाया एक सबस्क्राइबर कर दिमांड था कि मुझे पंदरा महिने के बेवी का कैप बनाने के लिए बताये तो मैंने उनीक के डिमांड पर यह जाया है क्याप कर देखें इसे तो मैं सेंपल के तौर पर बता रहे हूं लेकिन जब आप 15 मंच के बेवी के लिए बनाओगे तो यह मैंने 30 फंदे लिए हैं आपको 100 से ले करके 115 तक के फंदे आपको रखने होंगे आप 100 से ले करके 115 फंदे तक रख सकते हो तो आपको 15 महिने से ले करके के 2 सावा 2 साल तक के बच्चे का कैप 12 साल तक कभी हो जाएगा अब बना सकते हो तो यह मैंने 30 फंदे लिए है आपको 100 से लेकर के 115 तक फंदे रखने हो गई तब ही आप 15 महिने से लेकर के तो देखिए इसे बनाने के लिए बहुत ही आसान सा दिजाइन है बहुत ही सुन्दर कैप बनेगा देखिए यह पहला रो है इसे हम कि सीधा बनाएंगे पूरी सिलाय जो हम इस परकार से सीधा बनाएंगे फर्स्ट रो यह बस मैंने सेंपल के तौर पर बनाया है इसलिए मैंने 30 फंदे ही डाले हैं आप बनाओगे जब बेबी का स्वेटर तो 15 महीने से ले करके अगर 30 साल तक के बच्चे का बनाना है तो आपको 100 से 115 तक फंदे रखने होगे वो आपको डिशाइड करना पड़ेगा कि आप कितने फंदे रखते हो अगर आप 115 फंदे रखोगे तो बेटर होगा थोड़े बड़े बच्चे तक जब हो जाएंगे तब तक आप यूज कर सकते हो लेकिन जब आपको 0 से लेकर के 6 या 1 यर तक के बच्चों को बच्चे का बनाना है तो आपको 85 तो 90 फंदे रखने होगे यानि कि 85 से 90 फंदे से आप अस्टार्ट करोगे तो कैप आपकी बिलकुल सही बनेगी बच्चे के सर के हिसाब से यह देखिए मैंने फर्स्ट ड्रो कंप्लेट कर लिया है सीधा बुन करके अब सेकेंड ड्रो की बारी है सेकेंड ड्रो भी हम इधर से सीधा ही बुनेंगे यह नहीं कि हमें पीछे से बैक साइड से उल्टा बुनना है नहीं, सेकेंड रो भी हम पीछे से सीधा ही बुनेंगे, हम चार सिलाइयां सीधा ही बुनेंगे, चाहे वो फ्रेंट साइड से हो या बैक साइड से, यह हमारी दूसरी रो है, तीसरी रो भी हम उधर से सीधा ही ब सोभी हम सीधा ही दुनेंगे कि यह देखिए मैंने Čका घेला के मिनें से si ंवातार कर लिये है राइड यह साईड से भी सथी और रॉंट साइच से भी अब देखिए विकis यह क्या करना है से बनाएंगे एक वार से लाई हम इधर से लगाएंगे पीछे से इस परकार से लगाएंगे और एक फंदा हम इस परकार से निकाल लेंगे फिर एक वार से लाई हम इस परकार से इधर से डालेंगे और इस परकार से हम निकाल लेंगे यानि कि हमी 30 फंदे का sorry 30 फंदा है तो एक एक तो हमारा side करेगा वो फंदा यो ही रह जाएगा उसे में double नहीं करना है तो 28 फंदों का हम double करेंगे तो 56 फंदे और दो फंदे side वाले हमारे एक एक रहेंगे तो 56 पलस 2 to 58 फंदे हमारे हो जाएने तो आफ जितने भी फंदे लोगे उसका आपको यहांपे डबल करना हो हर फंदे को आपको डबल बनाना होगा सीधा ही बुनना है वрипृ इस परकार से यहां पर थोड़ी से आपको परिशानी होगी एक फंदे का दो फंदा बनाने में बट एक वार ही आपको परिशानी होगी फिर से लाई हैं उल्टी साइड से जबाओगे तो आराम से चलेगी तो देखिए एक फंदे का हम दो फंदा हर वर बना रहे हैं यह देखिए मैंने डवल करके फंदे बना लिए हैं 28 पंदे कर 56 पंदा कर लिया है और दो फंदे हमारे एक एक साइड के थी अब रॉंग साइड से सारे फंदे हम सीधे बनाएंगे सारी रॉंग साइड से सारे फंदे हम उल्टे बनाएंगे सीधे नहीं सारी मैंने मास कीजिएगा गलत बोल दिया सारे फंदे हम उल्टे बनाएंगे रॉंग साइड से यह देखिए हमने सेकेंड रो रॉंग साइड से कंप्लीट कर ली है फ्रेस्ट रो हमारी यह तो हमारे चार रो था ही तो इसे हम छोड़ देंगे आप जहां से हमने जहां से हमने एक फंदे का दो फंदा किया था वहां से हम गिरेंगे तो हमारी एक शिलाई हो गई वो जहां एक फंदे का एक फंद एक हमने दो फंदा किया वो हमारी पहली शिलाई और पीछे से हमारी जो एक शिलाई होई उल्टी वो हमारी दूसरी शिलाई हम उसे मानेंगे अब ये जो है थाड़ शिलाई हमारी होगी तीसरी शिलाई ये पूरा हम सीधा बनाएंगे इस परकार से चौती सिलाई हमारी पूरी उल्टी होगी, पाचवी सिलाई हमारी सीधी होगी, छथी सिलाई फिर हमारी उल्टी होगी, सातवी सिलाई हमारी फिर सीधी होगी, और आथवी सिलाई फिर हमारी उल्टी होगी तो इस परकार से आठ सिलाईयां पहले complete कर लीजी उसके बाद आगे मैं बताती हूँ यह देखे हैं हमने 6 सिलाईयां complete कर ली है सिधा उल्टा बुन करके आपको यह सिलाई जो है 8 सिलाई complete करनी है मैं सेंपल बना रही हूँ इसलिए मैंने 8 सिलाईया नहीं दी क्योंकि हमारा कैप जो है चोटा होगा तो अगर हैट का बेस जादा चोड़ा होगा तो अच्छा नहीं लगेगा लेकिन आपका हैट जो होगा वह बड़ा होगा इस वज़े से आपको 8 सिलाईया complete करनी होगी सीधी उल्टी बून करके तो अब देखिए हमें क्या करना है 8 सिलाईया complete होने के बाद पहला फंद हम उतार लेंगे धागा हम आगे करेंगे इस परकार से और दो फंदो का हम दो फंदा करेंगे यानि कि यहाँ पे हम जाली दे आइने फिर से धागा हम आगे करेंगे और दो फंदे हम इस परकार से लेंगे एक साथी कठे और इस परकार से हम बनाएंगे दो का दो फिर से धागा हम आगे करेंगे और दो फंदे का हम दो फंदा बनाएंगे यह पुरी सिलाई इसी परकार से हमें करना है दो फंदे का हम हमें दो फंदा तयार करना है जाली देख करके यानि कि एक हमारा बीच बीच में जाली होगा यह जाली वाली सिलाई पूरी कंप्लीट कर लेनी है उसके बाद पीछे से हमें बैक साइड से एक सिलाई उल्टी बनाना है फिर वही आठ सिलाई यह हमें उल्टी सिधी कंप्लीट कर लेनी है बून करके हमें जैसे हमने यह बनाया था यह वाला उल्टे सिधी बनाया है वैसे हमें यह जाली वाला सिलाई कंप्लीट करके और फिर से हमें आठ सिलाईयां सीधी और उल्टी बना लेनी हैं। ये दिखिए मारी जायली वली सिलाई जो है कंप्लीट हो गई है। अब रॉंग शाइड से सारी सिलाई हम उल्टी बनाएंगे। इसी प्रकार से हम 8 सिलाई सीधा और उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे यह देखें यह जो सिलाई उल्टी से जा रही है वो साथवी सिलाई आपकी होगी और आठवी सिलाई जब आप कंप्लीट करोगे तो हम इसी क्या करना है देखें पहला फंदा मुतार लेंगे यह हमारी आठवी सिलाई होगी तो आठवी सिलाई जब राइट साइट से हमारी कंप्लीट होगी तो पहला फंदा मुतार लेंगे और बापस हम धागा पीछे ही रखेंगे और दो फंदों का एक फंदा करेंगे फंदे का दो फंदा क्या था बापस हमें फिर से 8D सिलाई में वही करनी हैं जितना संदा हमारा स्टाटिंग में था यानि 30 फंदे तो हमें बापस 30 फंदे ही लाने हैं तो हम इसी परकार सेखुभ पूरी शिलाई कंप्लीट करेंगे दो फंदी का एक फंदा और लास्ट का हमारा एक फंदा रह जाएगा उसे हम यूहीं सीधा बना लेगे इसी प्रकार से हम पूरी सिलाई कंप्लीट करते हैं दो फंदी का एक फंदा करके यह देखिए हमने आठियों सिलाई सीधी साइट से बुन करके कम्प्लेट कर ली है तो यह जो है हमारा पोर्षन इस प्रकार से बनेगा और यह इस प्रकार से हैट की डिजाइन बनेगी यह हमारी इस प्रकार से यह मुड़ेगी इस प्रकार से और मुड़ करके यहां पर सिलाई होगा तो वह हम बाद में करेंगी अब देखिए यह हमारा तीस का तीस फंदा आ गया है देखिए यह हमने दो फंदे का एक फंदा कर लिया है अब हमें क्या करना है बैक साइड से हम वाइट वाला कलर जोड़ लेंगे बैक साइड से हम वाइट कलर को हम एड़ कर लेंगे इस पर एक इस परकार से और यह उल्टा फंदा हम बनाते चले जाएंगे पूरी सिलाई हम इस परकार से उल्टा बना लेंगे यह देखिए हमने रॉंग साइड से पूरा उल्टी बना कर कम्प्लेट कर लिया है अब राइट साइड की बारी है तो हम इसमें भी क्या करेंगे पूरी सिलाई हम उल्टी बनाएंगे सुरी सीधा बनाएंगे पूरा सिलाई हम सीधा बनाएंगे यह देखिए हमने राइट साइड कम्प्लेट कर लिया है फिर से हम रॉंग साइड पर आते हैं रॉंग साइड पर आने के बाद हम यह पूरी सिलाई फिर से हम उल्टा बनाएंगे यह रॉंग साइड हमने उल्टा बुनकर कम्प्लेट कर लिया है बापस राइट साइड की बार ही है राइट साइड में फिर से हम क्या करेंगे कि हम पूरा फंदा सीधा ही बनाते जाएंगे यह पूरी सिलाई हम सीधी बुनकर कर कम्प्लेट करेंगे यह देखिए हमने सीरी साइड से बुनकर कम्प्लीट कर लिया है अब रॉंग साइड है उल्टी साइड है तो हम ब्लू वाला फंदा यहां पर हम एड करेंगे इससे बुनेंगे एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे दूसरा फंदा भी हम उल्टा बुनेंगे और तीसरा फंदा भी हम उल्टा बुनेंगे उसके बाद हम क्या करेंगे धागा को इस परकार से हम सिलाई डालेंगे और जैस्ट इसके नीचे इस परकार डाल करके सारी धागा को हम आगे करेंगे इस परकार से हमने आगे कर दिया है और जैस्ट इसके नीचे से हम सिलाई डाल करके हम इस परकार से निकाल लेंगे उने निकाल लिया है हमें भागा हम धर हीया रखेंगे अर जैस्ट कीमीist के नीचे में सिलाई को इस प्रकार से डाले गें और इस प्रकार से व def IS फंदें ले करके देख़ें यह मने सिलाई जैस्ट यहां पर डाल दिया है और इसके नीचे से हम इस प्रकार से सिलाई को करके इस प्रकार से धागा और इस प्रकार से हमें ये वलस फंदा निकालना होगा ये देखिए हमारा फंदा निकलकर आ गया है अब फिर से हम क्या करेंगे कि हम चार फंदे ऊल्टे बनाएंगे दो तीन और ये चार फंदे हमने ऊल्टे बना लिए फिर से वापस हम सिलाई इस जगह पर डालेगे और इस प्रकार से करके धागा हम इस प्रकार से हम निकाल लेंगे, यह हमने निकाल लिया है, बापस हम चार फंदा हम उल्टा बुनेंगे, एक, दो, तीन और ये चार चार फंदे हमने उल्टे बना लिए हैं, धागा हम पीछे ही रखेंगे, फिर से हम सिलाई यहां पर डालेंगे, और इस परकार से हम धागा यहां पर डाल करके इस परकार से फंदे और इस परकार से हम निकाल लेंगे, फिर से हम चार फंदे उल्टा बनेंगे, एक, दो, तीन और ये चार, चार फंदे हमने बना लिये हैं, बापस हमें क्या करना है, यहां से सिलाई इस परकार से डाल करके, फिर से हमें, एक फंदे इस परकार से हमें निकाल करके, और लेकर करके, और इस परकार से हमें निकाल लेना है, बापस हमें, चार फंदे उल्टे बनाना है, पूरी सिलाई हमें इस परकार से बनानी है, अब देखे, रॉंग साइड हमने कंप्लेट कर लिया है, इस परकार से यह बना है, राइट साइड की बारी है, राइट साइड में क्या करना है, हैं विकफंद हैं निकाला इंदर से हम सिछाई डालते हुए इस परकार जेंदों इस परकार से और यह दोनों फंदे हम एक साथ इस परकार से हम बना लेंगे, यह हमने बना लिया, बापस हम दो फंदे सिध्य बनाएंगे, एक, दो, दो फंदे हमने सिध्य बना लिये हैं, बापस, फिर से हम यह जो फंदा है, वो और एक फंदा यह, दो फंदे को हम इस परक से इकठे एक फंदा बनाएंगे और इस परकार से छोड़ देंगे फिर यह जो नीचे से हम फंदा लाएं उसका पीछे वाला पोर्शन इस परकार से हम उठाएंगे और इस परकार से एक फंदा और साथ में ले करके इस परकार से हम इसे बना लेंगे यह हमने बना लिया फिर फिर से हम क्या करेंगे, दो फंदे हम सिधह बनाएंगे, एक, दो, दो फंदे हमने सिधह बना लिये, बापस फिर हम दो फंदे का एक फंदा करेंगे, फिर से हम इस फंदे को यहां उठाएंगे, और इस परकार से हम ये वाला फंदा बुन लेंगे, साथ में ले करके, फिर से हम ने 2 फंद के एक पंदा बना लिया फिर से हम 2 फंदे शिधा बनाएंगे यह उल्टी सिलाई पूरी हम कंप्लीट कर लेंगे फिर हम राइट साइड से भी एक सिलाई पूरी सीधी कंप्लीट करेंगे उसके बाद फिर हम वाइट वाले धागे पे आएगे तो पहले यह एक सिलाई उल्टी और एक सिलाई सीधी हम ब्लू वाली से कंप्लीट कर लेते है उसके बाद फिर मैं आगे बताती हूं यह देखिए हमने एक उल्टी साइड से उल्टी बुन करके और सिधी साइड से सिधी सिलाई बुन करके हमने एक सिलाई कम्प्लीट कर लिया है अब हम रॉंग साइड पर आ गया हैं तो आप हमें वाइट वाले फंदे से बनाना है तो पहले हमने तीन पंदा बुना था नॉर्मल अब हम 5 पंदे नॉर्मल पहले पाइट बुनेंगे फिशन जो च न यह हमारा पांच पंदा हमारा हो गया अब क्या करना है कि हम धागा यहीं पर रखेंगे और पीछे से हम इस परकार से अज़न रिखे से और इस परकार से हम इसे निकालेंगे, यह हमने निकाल लिया, फिर से हम चार फंदे उल्टे बनेंगे, एक, दो, तीन, और यह चार, चार फंदे हमने उल्टे बना लिये हैं, बापस हम सिलाई यहां पर लगाएंगे, और जैस्ट इसके सामने, और इस परकार से फिर से हम नि परणाले निचे परें परकार से निपारत लिए वापस परकार से अंधुम्स परकार से चारने बनाएंगे पूरी परकार से प्रणाले निकाल लाईगे उसके बाद हमारे चार फंदे बचे हैं लास्ट के ये चारो फंदे हम उल्टे ही बना लेगे इस चारो फंदे हमने उल्टे बना लिए हैं अब राइट साइड की बारी है राइट साइड से देखिए हम तीन फंदे पहले बनाएंगे क्योंकि हमारे चार फंदे बचे थे तो हम तीन फंदे पहले बनाएंगे और एक इस पर पल्टेंगे अगर हमारे दो फंदे बचेंग हम इन दोनों फंदों को एक साथ लेकर के इस परकार से बनाएंगे जिस परकार से मैंने पहले बताया था यह हमने ले लिया है फिर हम इस वाले फंदे को इस परकार से इस पर पलट लेंगे और इन दोनों को एक साथ लेकर के हम इस परकार से बुन लेंगे फिर हम दो फंदे स दोनों फंदे को लेकर के हम एक साथ इस परकार से सिधा बनाएंगे और इस वाले फंदे को हम ऐसे उठा करके और ये फंदा दो लेकर के दोनों एक साथ इस परकार से हम सिधा बना लेंगे फिर से हम दो फंदे सिधे बनाएंगे दो फंदे हमने सिधे बना लिये हैं और फिर मैं अधर से फिर फंदा उठा करके और इन दोनों को साथ में ले करके एक फंदा बना ना होगी Лा kangengo कि यह देखे मानी 3 फ्लावर बनाएं है 6 ए 7 आप इस परकार से छे रावर बना लेगा ये साथ लावर उसके बाख अब जब आप इससी भून करके पूरा recherche कंपलीट आप एंदले पिर वाइट वाल अल्ड और इसालाई आप उल्ट पूरी on कं कुछ नहीं कर नहीं है हमने विन से ऊपनें आप जब और बड़े बच्च का बनाओ तो अगर आपको ड्यम साल तक के बच्चे का बनाना है तो आप 5 फ्लावर बना सकते हो और जब आपको ड्यम से लेढ़ करके आपको 2-5 साल तक के बच्चे का बनाना है तो पान से लेकर के आपको 6-7 फ्लावर तक आपको बनाने होंगे तब यह डिजाइन स्टार्ट होगी तब फिर यह आप बाइट वाला कलर लगाओगे यह देखिए हमने वाला पूरा उल्टा बुल लिया है अब हमी क्या करना है कि 5 फंदे सिधे बनेगे एक दो तीन चार और यह पांच पांच फंदे सिधे बना लिये हैं उसके बाद हम 2 फंदे का एक फंदा करेंगे फिर से हम 5 फंदे सिधे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, और ये पांच, पांच फंदे हमने सीधे बना लिए, फिर से हम दो फंदे का एक फंदा करेंगे, फिर से हम पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, फंदे हमने सिध्य बना लिये हैं, फिर से हम दो फंदे का एक फंदा करेंगे, फिर से हम पांच फंदे सिध्य बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, और ये पांच, फिर से हम दो फंदे का एक फंदा करेंगे, फिर से हम पाँच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, और ये हमारा पाँच वाफंदा है, यहां पर हम सीधा इस प्रकार से बना लेंगे, अब क्या करना है, उल्टी साइड से हम पूरी सिलाई जो है, ब्लू वाली से हम उल्टी बनाएंगे, वाइट वाली हमें छोड़ देनी है, ब्लू वाली से पूरी सिलाई हम उल्टी बनाएंगे, यह देखे हमने बुलू वाली से पुरी उल्टी स्लाइब उनकर कंप्लेट कर ली है अब बापस राइट साइड पर आ गये हैं तो हम चार फंदे हम पहले सीधे बनाएंगे एक दो तीन और यह चार चार फंदा हमारा हो गया अब हम दो फंदे का एक फंदा करेंगे पहले हमन दो तीन चार चार फंदे पे हमने बना लिया है अब हमने चार फंदे पे एक फंदा करना है डवल डवल का एक करना है दो फंदे का एक करना है फिर से हम चार फंदे सीधे बनेंगे एक दो तीन और यह चार चार फंदे हमने सीधे बना लिये फिर से हम दो फंदे का एक करें फिर हम चार फंदे का, चार फंदे उस सीधे बनाएंगे, तीन, चार, चार फंदे हमने सीधे बना लिए, बापस हम दो फंदे का, एक फंदा करेंगे, इस परकार से हम पूरी सिलाई कंप्लीट करेंगे, यह हमने पांच पर किया, फिर चार पर करेंगे, फिर हम तीन पर बु इस परकार से हम पूरी सिलाई कम्प्लीट करते हैं यह देखिए हमारा बन पुनते बुनते एक पे एक आ गया है एक फंदा हमने बुना और दो का एक कि एक फंदा में बुना दो का एक कि इस परकार से हमारा बनाते हुए हमारे इतना फंदा बच गया है उन सब को हम क्या करें इस प्रकार से हम सुई पर उतार लेंगें कि देखिए हमने सब को सुई पर उतार लिया है और उतार करके हमें बापस इसे इस परकार से करते हुए और सीलना है सारे कैप को तो हम इस परकार से इस कैप को हम सीलेंगे हम यह देखिए हमने यहां तक सिलाई कर लिया है अब हमें क्या करना है कि यहां तक सिलाई करने के बाद देखिए यह जो हमारा cutting वाला portion है यह इसे हमें यहां से fold करना है इस परकार से कि इस परकार से हमें cutting वाले portion को fold करना है और इस परकार से यह देखिए यह जो हमारा है portion यह दोनों को हमें इस परकार से मिलाते हुए सीध्य में सिलते जाना है अंदर से अगर यह एसे तिर्चा हो जाएगा तो design अच्छे से नहीं ऊखरेगा तो यह हमारे बीक हो बीक में बिलकुल आना च風 और यह जो हमने सिलाय की है वो भी आप को ध्यान में रखना होगा बिलकुल सीधे में होना चाहिए white-wide केशा है Mickey influenced नहीं तो फिर यह डिजाइन गड़ लगेगा अच्छा नहीं लगेगा देखने में तो पूरी पहले हम डिजाइन सील के कम्प्लीट करते हैं तो यह देखिए छोटा सा कितना खुबसूरत सा हैट बेवी का तयार हो गया है अगर लड़की का है तो आप इधर भी एक फ्लावर बनाके यहां पर लगा सकते हैं और यहां भी लगा सकते हैं देखिए कितना खुबसूरत हैट तयार हो गया है तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग हो तो किर्पयाई से लाइक करें शेयर करें और सब्स स्क्राइब करना भी ना भूले धन्यावाद दोस्तों